Good morning student, आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। आज की जो Current Affairs की आपकी क्लास है वो है आपकी गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड, सरकारी योजनाओं से रिलेटेड। बच्चे, सरकारी योजनाओं के बारे में पढ़ने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि भारत में जो सरकारी योजनाएं चलती हैं, जो गवर्नमेंट स्कीम लाई जाती हैं गवर्नमेंट की तरफ से, उन्हें कितनी भागों में डिवाइड किया गया है। तो उसके लिए आप देखिए टाइप्स ऑफ स्कीम्स। सबसे पहले जो आपकी स्कीम्स होती हैं उन्हें कहा जाता है CSS। ठीक है, CSS मतलब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। ये वे स्कीम होती हैं जो केंद्र सरकार द्वारा स्पॉन्सर किए जाती है, लेकिन जो इनका इम्प्लीमेंटेशन है वह आपका राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। ठीक है, और इसमें जो फंडिंग होती है वह किसी एक रेशियो के, किसी एक अनुपात में केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के द्वारा की जाती है। ठीक है, यह अलग अलग स्कीम के लिए अलग अलग हो सकता है। मतलब कोई स्कीम है, अगर एग्जांपल के लिए ले लीजिए आप, अगर मनरेगा है तो मनरेगा में जो फंडिंग आती होगी उसमें अगर मान लीजिए अगर वो यूपी में चल रही है तो केंद्र सरकार का उसमें 70% फंडिंग होगा और जो 30% फंडिंग होगी वह आपकी राज्य सरकार की होगी। ठीक है, तो जो CSS वाली स्कीम है वह ऐसी स्कीमें होती हैं जो केंद्र सरकार द्वारा लाई जाती हैं, केंद्र सरकार द्वारा स्पॉन्सर की जाती हैं और कुछ अनुपात उसका जो फंडिंग का है वो केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है, लेकिन जो उसका इम्प्लीमेंटेशन का जिम्मा है, जो उसका क्रियान्वयन का जिम्मा है, वह पूरी तरीके से आपका सेंट्रल गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। ठीक है, दूसरी जो आपकी स्कीम है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। ये वे स्कीमें हैं जो पूरी तरीके से केंद्र सरकार द्वारा फंडिंग की जाती है और पूरी तरीके से जो उनका इम्प्लीमेंटेशन होता है वह भी आपका केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा किया जाता है। तीसरी जो आपकी स्कीम है यह आपकी स्टेट गवर्नमेंट स्कीम। यह इसमें जो फंडिंग है और जो इसका इम्प्लीमेंटेशन है वह पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो आपका जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, जो CSS है आपकी, वो स्कीम में इनको अगेन तीन भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहली आपकी core of core scheme, core of the core scheme, मतलब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम जो मनरेगा आपकी आती है वो इसी स्कीम के अंडर में आती है। दूसरी आपकी कोर स्कीम्स और लास्ट वाली है आपका ऑप्शनल स्कीम्स। बच्चों, I know कि ये जो आपका स्कीम का जो आपका क्लासिफिकेशन है कोई भी एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आगे जो आप मटेरियल पढ़ने वाले हैं उसके लिए ज़रूरी है कि आपको इस सब्जेक्ट का जो स्कीम्स है आपको उसका ओरिजिन पता होना चाहिए कि जो भी स्कीम्स होती हैं वह किस तरीके से ओरिजिन होती हैं और उसका आधार क्या है। कोई भी टॉपिक पढ़ने से पहले आपको उसका बेस बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, तो आपके माइंड में क्लियरिटी होती है। ठीक है, तो हम जो पढ़ने वाले हैं आज की वीडियो में वो है आपका सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स, जो आप अगर कोई भी योजना देखें और किसी ऑफिशियल पेपर में अगर आप कोई योजना देखते हैं तो उनके पीछे अधिकतर CSS या फिर CS लिखा जाता है। तो यही वो कुछ और नहीं, वो यही है कि आपकी जो स्कीम है वो किस तरह की है, वो आपकी CS है या CSS, ठीक है, वो पूरी तरीके से सेंट्रल सेक्टर है या फिर वो सेंट्रल से सिर्फ स्पॉन्सर्ड स्कीम है। तो हम जो देखने वाले हैं, आप सबसे पहली जो योजना है ये CS के अंडर में है। सारी योजनाएं जो आप आज पढ़ेंगे वो सारी आपकी केंद्रीय योजनाएं होंगी, ठीक है। सबसे पहली है आपकी PM मुद्रा योजना। बच्चों बहुत पुरानी योजना है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपको इसका डेट सहित इसकी स्थापना याद करनी है कि जो PM मुद्रा योजना है वह आपकी लॉन्च हुई थी 8 अप्रैल 2015 को। उसके बाद में कि इसका उद्देश्य क्या है, जो आपकी मुद्रा योजना है इसका उद्देश्य क्या है। तो बच्चों इसका उद्देश्य है जो आपके स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं या छोटे व्यापारी होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए अगर उनको अपने बिजनेस को अगर एक्सटेंड करना है तो उसके लिए अगर उन्हें लोन की आवश्यकता होती है तो उस लोन को प्रोवाइड करने के लिए PM प्रधानमंत्री द्वारा यह मुद्रा योजना लाई गई। इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो लोन प्रोवाइड किया जाता है छोटे व्यापारियों को, उसमें कोई सिक्योरिटी की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। अगर आप सिंपल से किसी बैंक से अगर आप लोन लेने जाएं तो उसमें आपको सिक्योरिटी के रूप में या जैसे आप सुनते हैं कि गिरवी रखी जाती है, ठीक है, कोई भी चीज़ अपने जो एसेट्स होते हैं वो गिरवी रखी जाती है, सिक्योरिटी उसमें होती है। लेकिन ये जो लोन प्रोवाइड किया जाएगा मुद्रा योजना के अंतर्गत उसमें कोई भी सिक्योरिटी नहीं दिया जाएगा। और लोन की जो अमाउंट होगी वह बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अमाउंट बहुत पेपरों में पूछा गया है कि अप टू 10 लाख, ठीक है, 10 लाख तक का लोन दिया जाता है इसमें। और इस जो 10 लाख है उसमें भी आपको अलग अलग कैटेगरी में इसे डिवाइड किया गया है। तो वो कैटेगरी है आपकी शिशु, किशोर और तरुण, ठीक है। जो ये 10 लाख का लोन है इसे 3 कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले है आपका शिशु। शिशु लोन आपका कौन सा है, जो आपका 50,000 तक, ठीक है, 1 रुपये से लेकर 50,000 तक का जो लोन है आपका वह आपका शिशु लोन है। दूसरा है आपका किशोर। किशोर जो लोन है आपका वो आपका 50,000 से लेके और 5 लाख तक का लोन है। दूसरा है आपका तरुण। तरुण जो लोन है आपका 5 लाख से 10 लाख तक है। तो इनकी जो रेंज है वह भी आपको याद रखनी है और इसकी जो लॉन्च होने की डेट है वह आपको याद रखनी है। और दूसरा है इसका इंटरेस्ट रेट। यह जो कमर्शियल बैंक हैं या जो आपके RRBs हैं, रीजनल रूरल बैंक हैं, उनके द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा और उनके द्वारा जो लोन दिया जाएगा उस इंटरेस्ट लोन दिया जाएगा उस पर जो इंटरेस्ट रेट लगेगा आपका, ब्याज दर जो होगी वो होगी 7.30, ठीक है। तो आप इसे याद रखेंगे इंटरेस्ट रेट को 7.30। और कितने साल तक के लिए दिया जा सकता है ये? मैक्सिमम 7 इयर्स, ठीक है। उसके बाद अगर कोई व्यापारी है और उन्हें मुद्रा योजना का अगर लाभ लेना है तो वह उसके लिए जो एक्सेस है वह मुद्रा योजना को कैसे एक्सेस कर सकता है, उस योजना का लाभ कैसे ले सकता है, उसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा एक पोर्टल या एक वेबसाइट ओपन की गई है। इसके थ्रू वह जो भी एलिजिबल होंगे वह इसके थ्रू लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप याद रखिए www.udyamimitra, www.udyamimitra.com, ठीक है। ये आपकी वेबसाइट है मुद्रा योजना के अंतर्गत लोन लेने के रिगार्डिंग। दूसरा है आपका मुद्रा की फुल फॉर्म, जो आप ये पढ़ रहे हैं मुद्रा, इसकी फुल फॉर्म भी बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, वो आपको याद रखना है, micro unit development refinance agency, ठीक है। यह एजेंसी के द्वारा ही यह लोन प्रोवाइड किया करवाया जाता है, यह लोन सैंक्शन करवाया जाता है। बच्चों इसके बाद जो आपकी योजना है वह है आपकी पीएम किसान योजना, पीएम किसान योजना। और अगर आप इसे ऑफिशियल देखेंगे तो आपको ये इस नाम से मिलेगी, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, ठीक है। तो पीएम किसान योजना ये शॉर्टकट नाम है इसका, लेकिन अगर आप ऑफिशियल देखेंगे तो अगर ये चाहे आपका पीएम किसान योजना से आए ये क्वेश्चन या फिर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि नाम से आएगा, तो इसके आंसर यही ये मतलब एक ही योजना है, ठीक है। इसमें कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, यह सेम योजना है। बस जो आपको उद्देश्य याद रखना है इसका, पीएम किसान योजना का जो उद्देश्य है कि जो आपके छोटे, जो आपके स्मॉल, जो आपके छोटे और सीमांत मार्जिनल, ठीक है, जो आपके छोटे और मार्जिनल सीमांत जिन्हें कहते हैं, जो किसान हैं, उन्हें प्रधानमंत्री द्वारा 6000 रुपये प्रति वर्ष रुपए दिए जाएंगे और ये 3 इंस्टॉलमेंट में दी जाएंगे। इसकी टोटल कितनी इंस्टॉलमेंट होगी? 3 इंस्टॉलमेंट, मतलब एक इंस्टॉलमेंट में आपको 2000 रुपये आपके अकाउंट में आएंगे। और स्टार्टिंग जब इनिशियल फेज़ में यह योजना थी तो यह जो योजना थी वो सिर्फ आपके मार्जिनल फार्मर्स के लिए थी, सिर्फ जो आपके मार्जिनल फार्मर्स हैं वही इस योजना का लाभ उठा सकते थे। लेकिन अभी हाल ही में इस योजना का लाभ स्मॉल फार्मर्स को भी मिल रहा है। तो बच्चों इन दोनों में अंतर क्या है? स्मॉल जो फार्मर्स होते हैं और मार्जिनल जो फार्मर्स होते हैं, मार्जिनल फार्मर्स आपके वो हैं जिनके पास जो ज़मीन होती है, भूमि होती है, वह लेस देन लेस देन 1 हेक्टेयर, ठीक है। और 1 हेक्टेयर से 2 हेक्टेयर के बीच में जो भूमि अगर किसी किसान के पास है तो उन्हें कहा जाएगा स्मॉल फार्मर्स, ठीक है, मतलब छोटे किसान। तो अभी जो ये योजना चलाई जा रही है वह आपके स्मॉल फार्मर्स और मार्जिनल फार्मर्स दोनों के लिए चलाई जा रही है, ठीक है। और इसमें आपको डेट अगर याद रखनी है, 24 फरवरी 2019 को ये लॉन्च हुई थी। और कहाँ पे स्थान अगर पूछ लिया जाए तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में यह लॉन्च हुई थी। उसके बाद की आपकी योजना है बच्चों पीएम किसान संपदा योजना। पीएम किसान संपदा योजना, इसका ईयर याद रखिए 2017 की ये योजना है। और किस चीज़ से रिलेटेड है आपकी? Food processing. Food processing क्या होता है बच्चों? किसान ने अगर अपने बगीचे में कोई टमाटर उगाया, ठीक है, और वो टमाटर आपको आपके घर में किस रूप में मिल रहा है? टमाटो केचप के रूप में। तो ये जो प्रोसेस है टमाटर से केचप तक की जो प्रोसेस है उसे आपका कहा जाता है फूड प्रोसेसिंग, ठीक है। और फूड प्रोसेसिंग में बहुत सी दिक्कतें हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं जिसके लिए कि गवर्नमेंट ने पीएम किसान संपदा योजना लॉन्च की है। इसके अंतर्गत देखिए क्या क्या किया गया है। इस योजना के दो कंपोनेंट्स हैं जो आपको अलग अलग तरीके से पूछे जा सकते हैं। पहला जो घटक है, कंपोनेंट है इस योजना का, वह है आपका मेगा फूड पार्क्स। अगर आपने सुना होगा 2021 में तो एक मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया था जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर थे उनके द्वारा। तो इस योजना के अंतर्गत ही ये जो मेगा फूड पार्क्स जो पार्ट है वह यही योजना के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। और इसके अंतर्गत अभी तक देश में 22 फूड पार्क्स बनाए जा रहे हैं, ठीक है। फूड पार्क्स में देखिए आप अगर ये फोटो देख रहे हैं तो इसमें फूड प्रोसेसिंग की यूनिट्स होती हैं, इसमें कोल्ड स्टोरेज की सुविधा होती है और इसी तरीके के जो भी आपके फूड प्रोसेसिंग में जो सिस्टम आपको चाहिए होता है वो आपका मेगा फूड पार्क में इंक्लूड होता है, ठीक है। दूसरा जो आपकी योजना है वो है आपकी ऑपरेशन ग्रीन्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई बार अगर आपको पीएम किसान संपदा योजना से रिलेटेड भी ना पूछा जाए तो आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि ऑपरेशन जो ग्रीन्स है वो किस चीज़ से रिलेटेड है। तो ऑपरेशन ग्रीन्स है आपका फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड और यह लॉन्च हुई थी 2018 में, ठीक है। ईयर आपको याद रखना है, 2018 में यह लॉन्च हुई थी। यहाँ पे लिखा है आपका टीओपी। तो जो आपका ऑपरेशन ग्रीन्स है यह मेनली आपकी तीन सब्जियों से रिलेटेड है, टोमेटो, ऑनियन और पोटैटो, ठीक है। टमाटर, प्याज और आलू को लेकर। और इसी तरह के जो भी सब्जियां जो कम समय में ख़राब होने वाली जो सब्जियां हैं, इसी तरह के 22 सब्जियों को इसमें इंक्लूड किया गया है और उनकी कोल्ड स्टोरेज के लिए, उनके संरक्षण के लिए जो है ऑपरेशन ग्रीन नाम से एक प्रोग्राम चलाया गया है इसी योजना के अंतर्गत। जो पीएम किसान संपदा योजना है, इसी योजना के अंतर्गत एक योजना चलाई गई है ऑपरेशन ग्रीन नाम से, और इसका जो लॉन्च हुआ था 2018 में हुआ था, ठीक है। अगली जो योजना है बच्चों आपकी वह है पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम। इसे आप PMEGP के नाम से याद रखेंगे और ये बहुत पुरानी योजना है। अगेन ये आप याद रखेंगे, ये सारी जो योजनाएं आपकी सेंट्रल सेक्टर योजनाएं हैं, ठीक है। जो 2008 में ये योजना हुई थी और यह आपकी किस चीज़ से रिलेटेड है? Establishment of micro enterprises in rural and urban areas. देखिए फिर से आपका वही है, इंटरप्राइजेस के जो भी आपके लघु और मध्यम जो उद्यमी होते हैं उन्हें बढ़ावा देने के लिए यह योजना लाई गई थी। जो अभी आपने मुद्रा योजना पढ़ी उसमें और इसमें अंतर यही है बच्चों कि जो मुद्रा योजना है यह बहुत छोटे व्यापारियों, ठीक है, बहुत छोटे व्यापारी जो MSME में नहीं इंक्लूड हो पाते हैं, जैसे आपके स्ट्रीट वेंडर्स हैं, सब्जी विक्रेता हैं आपके, ठीक है, जो आपके MSME में नहीं इंक्लूड हो पाते हैं वह भी मुद्रा योजना का लाभ ले सकते हैं। जबकि ऐसी ही एक योजना बड़े उद्यमियों के लिए पहले से चलाई जा रही थी जिसका नाम है आपका PMEGP, ठीक है। तो PMEGP का उद्देश्य वही है कि जो आपके लघु उद्यमी हैं, स्मॉल जो इंटरप्रेन्योर्स होते हैं, उनके लिए फंडिंग प्रोवाइड की जाए। तो अभी हाल ही में इसे पढ़ने का क्या मकसद है, अभी ये न्यूज़ में क्यों आई, क्योंकि बच्चों इस योजना को जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। अगले जो हमारा 15वां फाइनेंशियल कमीशन है, अगला जो हमारा वित्त आयोग है हमारा 2022 से लेकर 2026 तक का जो आपका फाइनेंशियल कमीशन है उसके लिए इसे एक्सटेंड कर दिया गया है। नहीं तो यह योजना अभी 2022 में समाप्त होने वाली थी। तो यह इसके करंट यहाँ पे पढ़ाए जाने का उद्देश्य यही है कि इसमें करंट का टॉपिक है कि यह 2022 से अब 2026 तक आपकी चलाई जाएगी और सेम आपकी मुद्रा योजना का ही एक आपका ही अपग्रेड रूप है ये, और पहले से चली आ रही है, 2008 से चली आ रही है। उसके बाद आप देखेंगे पीएम स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। पीएम स्वास्थ्य सुरक्षा योजना अगेन 2003 की है, बहुत पुरानी योजना है, लेकिन अभी किस वजह से चर्चाओं में है, आपने अगर सुना होगा 2022 जनवरी में केंद्र सरकार द्वारा यह घोषणा की गई कि 2022 तक जो है भारत में 19 एम्स AIIMS 19 जो एम्स है उनकी वह सुचारू रूप से फंक्शन करने लग गए हैं। और उसके बाद जो आपके 6 एम्स हैं वह अभी क्या है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो इसी एम्स से रिलेटेड यह योजना है। और जो आपके अभी तक आपके जो देश में एम्स हैं उनकी जो संख्या है वह 23 है, ठीक है। टोटल मिला के जो आपके फंक्शन भी है और जो अंडर कंस्ट्रक्शन भी है, टोटल मिला के आपके 23 एम्स है। और इन एम्स के जो भी निर्माण करवाया जा रहा है वह इसी योजना के अंतर्गत करवाया जा रहा है। तो एम्स से रिलेटेड आपको ये याद रखना है, पीएम स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, ठीक है। और इनका जो उद्देश्य है कि 23 एम्स को कंप्लीट करना है 2025 से पहले, ठीक है। और जनवरी 2022 तक हमने 19 एम्स कंप्लीट कर चुके हैं। इन्होंने अपना फंक्शन करने लग गए हैं 2022 तक। उसके बाद जो बच्चों आपकी योजना है पीएम आत्मनिर्भर भारत योजना। आपने एक प्रोग्राम का नाम अगर सुना होगा, आत्मनिर्भर भारत, यह 2021 2022 इसके अलग अलग वर्जन, जब सबसे पहले ये दो आत्मनिर्भर भारत आया था तो आत्मनिर्भर भारत के नाम से आया था। उसके बाद आत्मनिर्भर भारत आया आत्मनिर्भर 2.0 के नाम से, और अभी हाल ही में जो 2022 में जो आत्मनिर्भर भारत आया है वह आया है आपका आत्मनिर्भर 3.0 के नाम से। तो आत्मनिर्भर भारत एक बहुत बड़ी अम्ब्रेला स्कीम है केंद्र सरकार की, जिसके अंतर्गत 12 घोषणाएं की गई थी, ठीक है। इसके अंतर्गत जो आत्मनिर्भर भारत है ये इससे अलग, ये वाली योजना नहीं है, इससे अलग एक अम्ब्रेला योजना है आत्मनिर्भर भारत 3.0, 2022 में इसकी घोषणा की गई थी और 2019 से ये चली आ रही है। तो इसके अंतर्गत जो है 12 घोषणाएं की गई थी और 12 घोषणाओं में से एक जो आपकी घोषणा थी वो थी पीएम आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, ठीक है। तो इसे आपने याद रखना है कि जो आत्मनिर्भर भारत योजना है वह किसके अंतर्गत आता है, आत्मनिर्भर भारत जो बड़ी योजना है उसके अंतर्गत आती है और इसका शुभारंभ हुआ था 2019 से। और इसका एम क्या है, यह है आपका अनएम्प्लॉयमेंट ड्यूरिंग कोविड-19, ठीक है। जो भी आपके कोविड-19 के दौरान जो भी लोग बेरोजगार हुए हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये योजना लाई गई है। और कैसे हेल्पफुल होगी ये, देखिए बच्चों, जो भी आप अगर कोई प्राइवेट सेक्टर में काम करता है तो वह इसे समझ पाएंगे। जब आपकी कोई भी प्राइवेट फर्म है, प्राइवेट कंपनी अगर होती है, तो जब आपको वहाँ पे सैलरी का अकाउंट, अगर वहाँ पे आपका सैलरी अकाउंट होता है तो सैलरी में से आपका जो कुछ परसेंट है वह आपका पीएफ के लिए, जिसे आप प्रोविडेंट फंड कहते हैं, प्रोविडेंट फंड के नाम से जानते हैं, तो आपका जो सैलरी का कुछ परसेंट होता है वो पीएफ के रूप में काट लिया जाता है, ठीक है। और वो जो परसेंटेज होता है वो होता है आपका 24%, 24% PF के रूप में काट लिया जाता है और इस 24% में से 12% तो आपके अपने होंगे और 12% होंगे आपके जो एम्प्लॉयर होंगे, जो आपको रोजगार दे रहे हैं, आपकी कंपनी, आपके बॉस, ठीक है, उनका 12% का शेयर होगा, 12% आपकी सैलरी में से कटेगा। लेकिन इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा क्या किया गया है कि ये जो 12% एम्प्लॉय का शेयर है और 12% एम्प्लॉयर का शेयर है, दोनों ही सरकार द्वारा चुकाए जाएंगे, ठीक है। सरकार द्वारा ये जो 24% का EPFO है उसका जो भुगतान करेंगी वह केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। और इसमें जो कंपनियां हैं वो पहली तो आपको EPFO में रजिस्टर्ड होनी चाहिए, प्रोविडेंट फंड से रिलेटेड ये ऑर्गेनाइजेशन है EPFO, तो ये EPFO में रजिस्टर्ड होनी चाहिए। और दूसरा उस कंपनी में 1000 से कम वर्कर्स होने चाहिए, ठीक है। ये एलिजिबिलिटी है कंपनी की। अगर किसी कंपनी को इस योजना का लाभ लेना है तो पहला तो वो EPFO के अंडर में रजिस्टर्ड होनी चाहिए और दूसरी आपकी 1000 से कम वर्कर्स उसमें होने चाहिए, ठीक है। दूसरी योजना देखिए, PM कुसुम योजना। PM कुसुम योजना 2019 में यह योजना शुरू की गई थी और इसका जो पूरा नाम है वो आपको याद रखना है। कुसुम की फुल फॉर्म अगर पूछी जाए आपको तो किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान योजना, किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान योजना। इसका नाम आप याद रखिएगा, कुसुम नाम से है, एब्रीवेशन है, तो आपको फुल फॉर्म याद रखनी है हर योजना की, ठीक है। तो किसान ऊर्जा सुरक्षा जो योजना है आपकी वह किस चीज़ से रिलेटेड है? यह जो फार्मर्स है उनकी इनकम को, किसानों की इनकम को बढ़ाने के लिए है और उनको सिंचाई के साधन उपलब्ध करवाने के रिलेटेड है। इसमें क्या किया गया है, इस योजना का जो उद्देश्य है वह आपको पूछा जा सकता है कि इसका उद्देश्य है कि किसानों के जरिए 30.8 गीगावाट की जो आपको सोलर कैपेसिटी जनरेट करनी है, ठीक है, प्रोड्यूस करनी है। कि यह सरकार का उद्देश्य है इस योजना से रिलेटेड कि किसानों के द्वारा, किसानों का यूज़ करके आपको 30.8 गीगावाट जो है सोलर कैपेसिटी को जनरेट करना है। और इसमें क्या किया जाएगा कि किसानों को, ये आप अगर फोटो में देखिए, ये आपका सोलर पंप है, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं सोलर पंप है और ये है आपका सोलर पैनल। अगर कोई भी किसान अपनी ज़मीन पे सोलर पंप्स और सोलर पैनल का अगर कंस्ट्रक्शन करवाता है, ठीक है, अगर वो सोलर पंप लगवाना चाहता है या सोलर पैनल अगर लगवाना चाहता है तो उसे जो है 60% की जो भी खर्चा आएगा उसमें, इस किसान का जो भी खर्चा आएगा सोलर पंप लगवाने में, तो इसका जो 60% होगा वो गवर्नमेंट द्वारा सब्सिडी के रूप में दिया जाएगा, ठीक है। तो यह जो आपकी योजना है इसका उद्देश्य याद रखिए, यह किससे रिलेटेड है, आपकी फार्मर्स की इनकम को इंक्रीज करने से रिलेटेड है। और दूसरा है प्रोवाइडिंग सोर्सेज फॉर इरिगेशन, ठीक है, सिंचाई के साधन उपलब्ध करवाने से रिलेटेड है। और इसका उद्देश्य याद रखिए 30.8 गीगावाट की कैपेसिटी जनरेट करनी है सोलर पैनल के जरिए। और दूसरा है कि सब्सिडी कितनी दी जाएगी इसमें सरकार द्वारा, तो 60% की सब्सिडी दी जाएगी सरकार द्वारा। अगर कोई भी किसान अपने खेत में सोलर पंप और सोलर पैनल का इंस्टॉलेशन करवाता है तो उसे 60% की सब्सिडी दी जाएगी। आपकी आखिरी योजना है अग्निपथ योजना। इस साल बहुत सुर्खियों में रही ये योजना, इससे रिलेटेड आप बहुत जानते होंगे, लेकिन इसमें जो याद करने लायक अभी बात है, एक तो इसकी लॉन्च की डेट, ठीक है, कब घोषणा की गई थी ये, 14 जून 2022, 14 जून 2022 में यह घोषणा हुई थी अग्निपथ योजना के रिगार्डिंग। लेकिन यह इम्प्लीमेंट कब से किया जाएगा, सितंबर 2022, सितंबर 2022 के बाद ये इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अब इस योजना के मेन जो पॉइंट है वो आप याद रखेंगे, 17.5 से 21 वर्ष की आयु के लिए 4 साल के लिए आर्मी में आप भर्ती हो सकते हैं। ड्यूरेशन ऑफ सर्विस 4 इयर्स, ठीक है, 4 साल के लिए ड्यूरेशन याद रखनी है, एज याद रखनी है आपको। पहली सैलरी का पैकेज आपको याद देखिए 4.76 लैक्स है पर एनम। उसके बाद नॉन कंट्रीब्यूशन इंश्योरेंस जो कवर मिलेगा वो है आपका 48 लाख का, ठीक है। और इस योजना के अंतर्गत जो भी बच्चे इसके योजना के अंतर्गत आर्मी में भर्ती होंगे उनको जो नाम दिया गया है अग्निवीर, ठीक है। इसके अलावा बच्चों अब आर्मी में जो रिक्रूट होने की जो प्रोसेस है बाकी सारी समाप्त कर दी गई है। अब जितनी भी आपकी एंट्री होंगी आर्मी में वह अग्निपथ योजना के अंतर्गत ही की जाएंगी, इसीलिए आपको ये याद रखना है अग्निवीर। अब जितने भी रिक्रूटमेंट होंगे आर्मी में वह अग्निवीर के जरिए होंगे। और उसके बाद आपके जब 4 साल का टेन्योर उनका पूरा हो जाएगा उसके बाद में इन्हें एक पेंशन के रूप में एक अमाउंट दिया जाएगा 11.5 लाख, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपको ये बातें याद रखनी है। तो बच्चों जो सेंट्रल सेक्टर वाली जो स्कीम थी इम्पोर्टेंट जो 2022 में भी जिनका कोई ना कोई 2022 में जिनमें कोई ना कोई अपडेट हुए हैं वो आपने देख लिए हैं। इसके बाद जो आपकी स्कीम होंगी वो आपकी थोड़ी सी स्टेट रिलेटेड में देखिए बच्चों, सिर्फ उत्तर प्रदेश, जो उत्तर प्रदेश राज्य है या मध्य प्रदेश या कोई अगर ऐसा स्टेट है जिनके द्वारा किसी अलग सी टाइप की अगर स्कीम लॉन्च कर दी जाती है तो वो पूछे जाते हैं। और दूसरी है आपकी जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है वह बहुत ज़्यादा है और उन्हें हम इसके बाद की वीडियो में कवर कर लेंगे। तो बच्चों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। धन्यवाद।